हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखने वाले हैं Whistles and Shaving Bristles chapter के क्वेश्चन एंड आंसर। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर वन क्वेश्चन देखते हैं, describe Mister Gilliworth, what did he do for a living. यहाँ पे कह रहा है कि मिस्टर गिलीवर्थ के बारे में बताइए और वो क्या करते थे अपने रहन सहन के लिए। सो आंसर देखते हैं, Mister Gilliworth was a tall and well built man with large head. जो मिस्टर गिलीवर्थ थे वो काफ़ी टॉल थे, उनकी जो हाइट थी काफ़ी अच्छी थी और उनका जो हेड था काफ़ी बड़ा था। He had put a lot of weight, मतलब उनकी जो वेट थी बहुत ही ज़्यादा था। He was a successful gentleman who was quite proud of his wife. वो बहुत ही अच्छे इंसान थे जो अपने वाइफ पर बहुत ही ज़्यादा प्राउड करते थे। His twelve children and his own accomplishment in the realm of businessman या बिजनेस। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो मिस्टर गिलीवर्थ थे उनके बारह बच्चे थे और वो अपने बिजनेस में हमेशा बिजी रहते थे। He worked as a as an experiency efficiency expert, वो एफिशिएंसी एक्सपर्ट के तौर पे काम करते थे, ठीक है। And introduce ways and means to speed up production in factories. इनका जो मेन यही काम होता था कि जो भी इंडस्ट्री या कंपनी फैक्ट्रीज में जाते थे उसकी प्रोडक्शंस को बढ़ाने का काम करते थे। क्वेश्चन नंबर टू दिया है, how did the Gilliworth children earn extra pocket money. जो गिलीवर्थ के बच्चे थे वो एक्स्ट्रा पॉकेट मनी कैसे कमाते थे? तो आंसर देखते हैं, the Gilliworth children earn extra pocket money by submitting a sealed bid for the work they said they wanted to do. मतलब कि वहाँ पे लोग बाइट लगाते थे, मीन्स कि होता है ना एक तरह शर्त लगाना, तो जो सबसे कम पैसे में तैयार हो जाता था काम करने के लिए उसको जो मिस्टर गिलीवर्थ थे काम दे देते थे और उससे उनकी एक्स्ट्रा पॉकेट मनी हो जाती थी। और किस तरह का काम करते थे बच्चे? Removing unwanted plant outgrowth from the front lawn got the job. मतलब कि जो घास वगैरह होते हैं ना घर के सामने, उस तरह के चीज़ों को हटाने में के लिए उनको पैसा देते थे। Question three, why did Mister Gilliworth take moving pictures of the children doing chores. मतलब कि यहाँ पर जो बच्चे मिस्टर गिलीवर्थ के जो बच्चे थे वो जब काम कर रहे थे तो वो उनकी पिक्चर क्यों लेते हैं mister Gilliworth? So mister Gilliworth इसलिए पिक्चर लेते हैं काम करते हुए अपने बच्चों को क्योंकि वो एनालाइज करना चाहते थे कि जो बच्चे हैं, ठीक है, वो कितना टाइम ले रहे हैं उस काम को करने में, वो अपना काम फास्ट कर रहे हैं स्लो कर रहे हैं। अगर वो स्लो कर रहे हैं तो उसको कैसे हम लोग इम्प्रूव कर सकते हैं या किस तरह से उसको इम्प्रूव किया जा सकता है, उसके बारे में वो मिस्टर गिलीवर्थ अपने बच्चों को बताते थे। Question four, dad was always the efficiency expert, give examples. यहाँ पे कौन कह रहा है कि जो डैड थे वो हमेशा एफिशिएंसी एक्सपर्ट के तौर पे काम करते थे।
आंसर देखते हैं। The writer refer to their dad as an efficiency expert who was always suggesting way to minimize their movement of effort in order to get a job done faster. यहाँ पे जो राइटर हैं वो रेफर कर रहा है एफिशिएंसी एक्सपर्ट का मतलब कि कुछ भी काम हो रहा है वो कम समय में हो और जल्दी हो, ठीक है, इस चीज़ को वो मेंटेन करने के लिए कह रहे हैं। जैसे कि जो मिस्टर ग्लीवर थे वो बच्चों के बाथरूम में वो चार्ट्स लगा देते थे और जितने भी बच्चे होते थे वो उस चार्ट पर साइन करते थे। जो उनका होमवर्क हो जाता था, मीन्स कि जो उनको काम दिए गए रहते हैं, अगर वो काम कर चुके होते हैं तो वो उसके आगे अपना नाम लिख देते थे। जैसे किस तरह का काम वो देते थे मिस्टर ग्लीवर बच्चों को, जैसे कि वो नहाना, ब्रश करना, ठीक है, और टेकन बाथ, नहाना, बालों को कंघी करना, ठीक है, और अपने बिस्तर को लगाना। तो ये सारे कामें जितने भी हैं इन सारे कामों को वो देते थे अपने बच्चों को। Question five, what did dad whistles mean. जो डैड का जो विसल था, मतलब जो सीटी बजाते थे, उसका मतलब क्या है यहाँ पर पूछा जा रहा है। So dad whistles mean that he wanted all his children to drop everything and come running और रिस्क डायर कॉन्सिक्वेंसेस। यानी उनके सीटी बजाने का यही मतलब था कि अगर वो एक बार विसल बजा देते थे तो जितने भी घर के बच्चे थे उनको एक जगह पर लाइन लगा के खड़े हो जाना पड़ता था। The children did not know where to expect good news और बैड और रैक्स और रिचेस। और जो बच्चे थे उनको ये पता नहीं होता था कि जो डैड है, जब हम लोग इकट्ठा हुए हैं तो वो क्या हम लोगों को काम देंगे, वो अच्छी न्यूज़ देंगे हमें या बुरी न्यूज़ देंगे, उनको कुछ पता नहीं रहता था। But they knew that they had to get there in a hurry. लेकिन वो एक बात जानते थे कि उनको जल्द से जल्द एक जगह पे इकट्ठा होना है। क्वेश्चन सिक्स है, that's not one of ours dear, he belongs to next door, who said this and why. यानी ये किसने कहा कि ये जो बच्चा है वो मेरा नहीं है, वो पड़ोसी का है। सो आंसर है, once Mrs Gilliworth went out leaving the children in the Mister Gilliworth's charge. एक बार क्या हुआ, जो गिलीवर्थ की वाइफ थी वो कहीं काम से बाहर चली जाती हैं और सारे बच्चों का जिम्मा होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, वो मिस्टर गिलीवर्थ को के ऊपर छोड़ के चली जाती हैं। When she return, जब वो बाहर मतलब वापस आती हैं, he inform her that the children had been by the large well behaved except one child whom he could control only after bit of spanking. यानी उसके बाद से जब उनकी जो वाइफ आती है तो वो पूछते हैं क्या सब कुछ सही रहा, जो बच्चे थे क्या शोर कर रहे थे। तो इसके बाद से वो बताते हैं सारे बच्चे तो ठीक हैं, वेल बिहेव कर रहे थे, लेकिन एक जो बच्चा था वो काफ़ी शरारत कर रहा था और मैंने उसको दो चार थप्पड़ भी मारे। Mrs Gilliworth saw that child and said these words to the her husband calmly, pointing out him that he was not their child, in fact he was child of their neighbours. यानी वो जो बच्चा था, ठीक है, मतलब कि बहुत ही बदमाश टाइप का था, वो कहाँ का था बच्चा, वो पड़ोसी का बच्चा था, मतलब कि नेक्स्ट डोर, मतलब कि बगल वाले घर का बच्चा था वो।
क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, What did dad do after returning from trip. Trip पर जब भी मिस्टर ग्लीवर जाते थे तो जब वो रिटर्न मतलब वापस आते थे तो वो क्या करते थे, तो आंसर पूछा जा रहा है। After returning from the trip dad would always whistles in a particular way. जब भी वो वापस आते थे तो वो सीटी बजाया करते थे। It means that he wanted to immediate assemble for all his children. और इसका मतलब यही है कि सब लोग एक जगह पर अब इकट्ठा होने वाले होते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, On what occasions did dad give the whistles, यानी किस किस वेकेशंस पे, किस किस टाइम पे जो डैड थे, मीन्स कि जो मिस्टर ग्लीवर थे वो सीटी बजाते थे। तो आंसर है dad would give the whistle whenever he come back from a trip and had some gift to give to the their childrens और when he wanted to make an important family announcement. जब भी वो ट्रिप से वापस आते थे तो वो विसल बजाते थे और वो ये कहते थे कि सब लोग इकट्ठा होना है, और उसके बाद से वो हर एक बच्चों को कुछ ना कुछ गिफ्ट दिया करते थे और कुछ इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट भी करते थे अपने फैमिली के लिए। He would also do so when he wanted all the children to be introduced to the visitor. अगर कोई मेहमान उनके घर पे आ जाता था तो जो मिस्टर ग्लीवर थे सारे बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाते थे one by one. He even blew his whistles when he felt bored and wished to have fun with his children. यानी जब मिस्टर ग्लीवर को बोरिंग महसूस होना, होने लगता था और वो थोड़ा सा फन करना चाहते थे तब भी वो विसल बजाते थे। क्वेश्चन नाइन है, How was dad assembly call useful at the time of a mishap in the house. यानी किस तरह से जो विसल था डैड का, मीन्स मिस्टर ग्लीवर का, वो बहुत ही यूजफुल रहा, जो कि मतलब कुछ आ, अनचाही चीज़ें हो रहा था उनके घर पे। मीन्स क्या हो गया था, एक बार फायर मतलब आग लग गई थी, तो उसका फ़ायदा किस तरह हुआ जब वो उन्होंने विसल बजाया। तो आंसर है dad assembly call provided prove to be very useful when a bonfire of a leaves spread dangerously close to the house. यानी एक बार क्या हुआ कि ढेर सारे पत्ते इकट्ठा हुए थे घर के पास में और वहाँ पर आग लग गई, तभी बहुत ही डेंजर वो माहौल था, इसीलिए उनके जो डैड थे ग्लीवर्थ वो क्या करते हैं, विसल बजाते हैं और सारे लोग क्या होते हैं, कुछ ही सेकंड में घर से बाहर निकल जाते हैं। On that occasion he had manage to get the house evacuated in just fourteen second, यानी चौदह सेकेंड में ही सारे जो बच्चे होते हैं वो घर से बाहर निकल जाते हैं। सो इस तरह से ये काफ़ी यूजफुल रहा उनका जो विसल बजाना प्रैक्टिस था। Question ten, give example to show that dad love children, यानी एक एग्जाम्पल देना है यहाँ पर जो मिस्टर ग्लीवर थे वो अपने बच्चों से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे। तो आंसर है, though dad was a strict task master he loved his children very much, he couldn't tolerate criticism of the family by outsider. यानी यहाँ पे जो डैड थे उनके काफ़ी प्यार करते थे बच्चों से और कोई उनके घर की बच्चों के बारे में बुराई करे उनको काफ़ी बुरा लगता था, ठीक है। वो ये नहीं सुनना चाहते थे कोई आउटसाइडर हो या कोई अनजान और उनके बच्चों के बारे में कुछ कहे अनाप शनाप।
ऑफ्टन हमेशा he would return home with a wonderful surprise for the children. वो हमेशा अपने घर जब ट्रिप जाते थे, अपने घर जब लौटते थे तो वंडरफुल सरप्राइज के साथ लौटते थे। The biggest and the best gift went to the one who reached him first after hearing his whistle for the assembly. यानी सबसे बेस्ट जो गिफ्ट होता था उसको मिलता था जो सबसे पहले पहुंचता था विसल बजाने के बाद। नेक्स्ट है see think and answer. Question दिया है it was regimentation और right, what do you understand by regimentation. यानी रेजिमेंटेशन का से आप क्या समझते हैं। How was it practised in the Gulliver's family, और जो रेजिमेंटेशन था इसको किस तरह से चलाया जा रहा था मिस्टर ग्लीवर्थ के फैमिली में। तो सो आंसर देखते हैं, regimentation means maintaining a strict control over the way one person और ग्रुप ऑफ पीपल बिहेव। यानी रेजिमेंटेशन का मतलब यही होता है कि हम लोग इसमें क्या करते हैं, किसी के ऊपर बिहेवियर के ऊपर पूरा कंट्रोल करते हैं, ठीक है। In the Gulliver family it was practice in the name of effort to the eliminate wasted motions while doing work. इसका मतलब था ग्लीवर्थ फैमिली में कि जितना भी एफर्ट है, मीन्स कि जो आप काम कर रहे हो, मीन्स कि वो काफ़ी कम समय में हमें करना चाहिए, ना कि कोई जो इम्पोर्टेंट टाइम है हमें वेस्ट नहीं करनी चाहिए। Mister Gulliver insisted on the installing process and work charts in the bathroom for children to sign in the morning after brushing their teeth, taking a bath, combing their hair and making their bed. और यहाँ पर ये मतलब कि काम बढ़ाने के लिए उन्होंने बाथरूम में चार्ट्स भी लगाए थे ताकि जो बच्चे हैं वो टाइम से अपना काम पूरा कर सके। Question number two, according to the dad how were children different from adults. जो बच्चे थे वो किस तरह से बड़ों से डिफरेंट थे डैड के अकॉर्डिंग। तो आंसर है according to the dad children were quite different from the adult. He believe that adult stop thinking after they left school. यानी जो उनके डैड थे वो सोचते थे बड़ों के बारे में कि वो जब जो बड़े लोग होते हैं, ठीक है, मतलब कि टीन टीनेजर होते हैं, अठारह से बीस साल के जो लड़के होते हैं एक्चुअली में जब वो एजुकेशन छोड़ देते हैं, ठीक है, या उससे ज़्यादा हो जाते हैं एजुकेशन जब छोड़ देते हैं तो उसके बारे में वो सोचना भी बंद कर। It was very difficult to make them learn new things, और बहुत ही मुश्किल होती है उन लोगों को नई चीज़ें सिखाना। One on the other hand children always remained eager to learn and there was no limit to what one could teach them. मतलब कि जो बच्चे होते हैं वो हमेशा तैयार रहते हैं नया नया चीज़ें सीखने के लिए। सो क्वेश्चन थ्री है, although he was a strict task master within his home, dad tolerated no criticism of the family from outside. Explain. मतलब जो डैड थे उनके, ठीक है, बहुत ही स्ट्रिक्ट थे और वो अगर कोई उनके बच्चों के बारे में बुराई करता था बाहर के आउटसाइडर कोई, तो बहुत ही ज़्यादा वो क्या होते थे, मतलब बर्दाश्त नहीं करते थे। इसको एक्सप्लेन करने के लिए कहा कह रहा है। तो आंसर है although dad was a strict task master and disciplinarian, He couldn't stand any criticism of his family by outsider. This means that he wouldn't straight away believe an outsider if he had a complaint against any child of his. मतलब कि जो उनके जो डैड थे, अगर कोई भी कंप्लेन करता था उनके बच्चों के रिगार्डिंग तो वो भरोसा नहीं करते थे और उसको नहीं मानते थे। He would calmly ask the complainant to find out the actual fact and then would go home to conduct an inquiry. और इसके बाद से जो कंप्लेन करता था उनके बच्चों के बारे में तो वो कामली शांति से उनको समझाते थे कि तुम सबसे पहले अपने घर जाओ, जांचो, इंक्वायरी करो कि एक्चुअली में फैक्ट क्या है जो फाइटिंग हुई या किसी चीज़ को लेकर। If a child had done something wrong he would defend him in a public. अगर के कोई बच्चा गलत किया था या गलत किया है तो वो डिफेंड करते थे बच्चों को पब्लिक में। But punish him as a matter of the principle, लेकिन उस बच्चे को पनिश भी करते थे। मीन्स कि वो दोनों तरफ से स्ट्रिक्ट भी थे और अच्छे भी थे, कहने का मतलब है, ठीक है। सो यहाँ पे दिया ए फिल इन द ब्लैंक्स, तो यहाँ पर आप देख के इसको फिल कर सकते हो अपने बुक में। सो आई होप आपके वीडियो काफ़ी हेल्प करेगा आपकी स्टडी में। So thank you so much.